नमस्कार, आप देख रहे हैं nn bollywood. आज के इस वीडियो में हम आपको बताएंगे एक ऐसी अभिनेत्री के बारे में जिनकी जिंदगी एक पहेली बनकर रह गई। इतने लाखों फैंस होने के बावजूद भी वो बिल्कुल अकेली थी। जी हाँ, हम बात कर रहे हैं फिल्म एक्ट्रेस Silk Smitha की।
Silk Smitha का असली नाम Vijaya Lakshmi था। एक गरीब परिवार में जन्मी Vijaya Lakshmi ने आर्थिक तंगी के कारण स्कूल छोड़कर घर की जिम्मेदारी अपने कंधे पर उठा ली थी। ससुराल के कायदे कानून ने Vijaya Lakshmi का जीना मुश्किल कर दिया। इस सबसे परेशान होकर Vijaya Lakshmi ने अपना घर छोड़ दिया और मेकअप आर्टिस्ट बन गई।
बहुत जल्द डायरेक्टर्स की नजर उन पर पड़ी और उन्हें फिल्मों में छोटे मोटे रोल मिलने लगे और उनका नाम Vijaya Lakshmi से बदलकर हो गया स्मिता। इस फिल्म में निभाया सिल्क का किरदार उनके नाम के साथ हमेशा के लिए जुड़ गया और उनका नाम पड़ गया Silk Smitha.
कहा जाता है सिल्क ने कई बी ग्रेड मूवीज या फिर माने तो सॉफ्ट पॉर्न फिल्म की। रजनीकांत और सिल्क ने कई फिल्मों में साथ काम किया। इसमें नाइनटीन एटी थ्री में आई फिल्म जीत हमारी हुई, थंगा मगन और सिवापू सूर्या फेमस हैं। दोनों के बीच अफेयर की भी खूब चर्चाएं रही।
एक समय ऐसा था कि Silk Smitha की बोल्ड इमेज की वजह से डायरेक्टर प्रोड्यूसर्स की लाइन उनके घर के बाहर लगी रहती थी और उनको पर्दे पे देखने के लिए लोग टिकट खिड़की पर लाइनों में खड़े रहते थे। इतनी मशहूर होने के बावजूद भी एक समय ऐसा आया कि Silk Smitha ने अपनी जिंदगी से हार मान ली।
Silk Smitha ने फिल्म निर्माण में भी पैसा लगाना शुरू किया, लेकिन उनकी फिल्में कमाल नहीं कर पाई। ये वो समय था जब सिल्क को एक सहारे की जरूरत थी, लेकिन अकेलेपन ने उनकी जान ले ली। सिल्क अपने चेन्नई के घर में मृत मिली। आज तक उनकी मौत की वजह का पता नहीं चल पाया है। किसी ने Silk Smitha की मौत को हत्या बताया तो किसी ने आत्महत्या, लेकिन इंडस्ट्री का एक चमचमाता सितारा हमेशा के लिए दूर चला गया।
फिल्म डर्टी पिक्चर में विद्या बालन ने Silk Smitha का किरदार निभाया और विद्या बालन मूवी में कहती हैं कि फिल्म सिर्फ तीन वजह से चलती हैं, वो है एंटरटेनमेंट, एंटरटेनमेंट और एंटरटेनमेंट। आपको हमारा ये वीडियो कैसा लगा कमेंट बॉक्स में कमेंट जरूर करिएगा और देखते रहिएगा हमारा चैनल nn bollywood.